Hello and welcome to my YouTube channel इस वीडियो में आज हम देखेंगे कि as per NAC Circular quantity freeze limit हम हमारे अलगो में किस तरीके से अपडेट कर सकते हैं तो basically आपको क्या करना होगा जो भी आप अलगो ट्रेडिंग सिस्टेम यूज कर रहे है अगर आप hobby trading वाला यूज कर रहे है या फिर order punching वाला यूज कर रहे है तो आपको respective excel sheet के अंदर आना है उसके बाद आपको किसी भी एक sheet के उपर click करना है and unhide वाला option select कर लेना है इसके बाद आपको quantity configuration वाला window select करना है जैसे आप quantity configuration select करोगे तो आपके पास ये वाला window open हो जाएगा यहाँ पे आपको क्या करना है हमें basically ये जो maximum quantity maximum quantities वाला column है इसको ही update करना है जैसे कि nifty के लिए previously 5000 quantities as a freeze limit था लेकिन अभी update होके इसको कर दिया है 2800 तो आपको क्या करना होगा nifty वाले column के अंदर आना है cell के अंदर आना है मैं एक बार चेक कर लेता हूँ bank nifty के लिए 1200 nifty के लिए 2800 and fin nifty के लिए 2800 तो हम क्या करेंगे nifty के लिए 2800 fin nifty के लिए 2800 and bank nifty के लिए 1200 1200 ये सारी चीज़े update करने के बाद आपको एक बार इस sheet को save कर लेना है और इसके बाद आपको इसको close करके आपका algo फिर से run करना है याद रहा कि आपको आपका algo फिर से rerun करना होगा thank you